How are you student? आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ का mathematics chapter lines and angle. हम लाइन एंड एंगल की पहली एक्सरसाइज पूरी कर चुके हैं। आज हम करेंगे सेकंड एक्सरसाइज जो हमारी क्या है 6.2। 6.2 का पहला क्वेश्चन अगर हम चेक करते हैं तो what is the first question, देखिए ध्यान से। इन ए गिवन फिगर, इसका मतलब हमें यहाँ पर फिगर गिवन है, हमें जो फिगर गिवन है वो ये रही, देखो ए एक लाइन ये है, दिस इज ए बी, ये मेरे पास क्या है A B, A B line, और दूसरी लाइन क्या है C D, these are the two line C D, ये मेरे पास क्या है सी और ये क्या है डी, और एक ट्रांसवर्सल आ रही है और इसका नाम नहीं मेंशन है तो हम क्या ले लेंगे इसको, इसको ले लेंगे एल, और हमें एंगल दे रखा है हेयर इज 50 और here is x, here is 130 और हेयर इज वाई। तो हमें क्या करना है कि फर्स्ट व्हाट इज गिवन, हमें गिवन तो ये एंगल मेंशन कर रखा है, एंगल 30, एंगल 50 और angle 130, but need not to write, यहाँ पर गिवन लिखने की जरूरत नहीं है, हमें ये सिंपल लिखना है। टू प्रूफ से स्टार्ट करेंगे, to find, to find given, given हम ये लिख सकते हैं, गिवन क्या हमें एक फिगर है, यह लिख सकते हैं given is figure. Here what is given, what is to find, x first part क्या निकालना है, एक्स निकालना है एंड वाई निकालना है, to find x and Y. Second और क्या करना है, A B parallel to C D, ये हमें शो करना है, टू शो ये करना है, to show, we have to show, ये शो करना है। तो सॉल्यूशन, यहाँ पर सॉल्यूशन कैसे करेंगे, फर्स्ट अगर मान लो ये मेरे पास लेट कर लिया O, it mean O A stand on L, O A stand on, stand on ray L, O A stand on ray L, और ओ ए क्या है, ये भी रे है, ray O A stand on ray L. तो देन अगर कोई रे किसी दूसरी रे पर स्टैंड करती है तो दोनों एंगल का सम क्या होता है 180। तो x plus 50 is equal to 180, reason linear pair और ये एंगल, और यहाँ से किसकी वैल्यू निकल जाएगी x की, 180 माइनस 50, तो x is equal to 130 degree, ये मेरे पास x की वैल्यू आ जाएगी। अब यहाँ पर देखेंगे हम, ये जो है CD और L इंटरसेक्ट कर रहे हैं आपस में इस पॉइंट पर, तो इसका मतलब क्या करेंगे, CD and L, line CD, line CD and line CD and line CD and L intersect, intersect, then, then क्या होगा, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होंगे, सेम होंगे। इसका मतलब y किसके equal, then y is equal to 130, reason vertically opposite angle, vertically opposite angle, vertically opposite angle क्या होते हैं आपस में सेम होते हैं। दिस इज इक्वेशन नंबर फर्स्ट और this is equation number second. From first and second, from first and second, from first and second, अगर फर्स्ट एंड सेकंड देखेंगे तो यहाँ राइट हैंड साइड में 130 है, यहाँ भी राइट हैंड साइड में 130 है, दोनों 130 वैल्यू सेम है। जब राइट हैंड साइड सेम है, right hand side is same, तो इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं, left hand side is also Same. From first and second right hand side is same, तो इसका मतलब left hand side mean x equal to y. This angle x किसके इक्वल होगा? Y के। क्यों? क्योंकि x भी 130 है, y भी 130 है, तो x किसके बराबर? Y के बराबर। अगर x y के बराबर है तो यहाँ पर देखिए z बन रहा है, दिस इज z, ये z बन रहा है। Z जहां बन रहा होता है, z के जो कॉर्नर होते हैं, z के जो कॉर्नर होते हैं, z के जो कॉर्नर होंगे अपोजिट कॉर्नर, वो क्या होंगे आपस में? इक्वल होंगे। अपोजिट कॉर्नर पे जो भी एंगल बनेगा वो क्या बनेगा? सेम बनेगा। तो यहाँ इनको बोलते हैं कॉर्नर पर जो एंगल बन गया अपोजिट में, तो क्या होगा? एक साइड ये वाली कॉर्नर, एक साइड ये वाली कॉर्नर, बट एक इस टाइप में होना चाहिए। Z के कॉर्नर, Z के कॉर्नर, एक ये और एक ये, दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे। क्यों? रीजन क्या होगा इसका? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो क्या लिखेंगे? यहाँ लिखेंगे alternate, alternate interior, interior angle, और जिसकी शॉर्ट फॉर्म क्या लिखते हैं? Alternate interior angle. This is the short form. तो एक्स वाई के बराबर है और एक्स वाई के बराबर है, रीजन क्या लिखा? Alternate interior angle. जब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल सेम होते हैं, जब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल सेम होते हैं तो लाइन क्या हो जाती है? पैरेलल। तो T H E N then A B parallel to C D. क्यों? क्योंकि अल्टरनेट एंगल इक्वल है तो line parallel to each other. And now question number second. Question number second, and the figure is given to us. Again we have to go through the figure. एक फिगर, एक और फिगर दे रखी है। What is this? A B, here is A और ये B, और दूसरी क्या दे रखी है? C D, here is C और here is D, and third figure, third line is E F, third line is E F. तीन लाइनें दे रखी हैं, E F, this is E and this is F. तीनों लाइनों को इंटरसेक्ट कर रही है एक रे, और उस रे का नाम है, उस रे का नाम गिवन नहीं है, हमने क्या ले लिया उसे? एल ले लिया। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है? एंगल दे रखे हैं। Here is what is given us, यहाँ मेरे पास एक्स दे रखा है, here is x is given, यहाँ एक्स है, यहाँ वाई है और यहाँ क्या है? जेड। यहाँ एक्स, यहाँ वाई और यहाँ पर जेड। अब now given, what is given? हमें गिवन है कि ए बी, ये ए बी पैरेलल किसके है? सी डी के, A B parallel to C D, तो A B parallel to C D. और क्या गिवन है? सी डी ये पैरेलल है ई एफ के, तो C D parallel to E F. Parallel means दोनों लाइनों के बीच का डिस्टेंस सेम, यहाँ पर भी सेम आएगा, यहाँ पर भी सेम आएगा, यहाँ भी सेम आएगा, दोनों सेम होंगे। अगर यहाँ पर A B parallel to C D है और C D parallel to E F है, तो इसका मतलब तीनों लाइन आपस में पैरेलल होंगी। तीनों लाइन आपस में क्या होंगी? पैरेलल। इसका मतलब ए बी किसके पैरेलल हो जाएगा? ई एफ के, और सी डी किसके पैरेलल? तो ई एफ दे ही रखा है। It mean they are parallel to each other. We can say, हम ये कह सकते हैं कि A B parallel to E F. और क्या दे रखा है? Y ratio Z is equal to three ratio seven, ये दे रखा है। अब निकालना है to find, to find, to find करना है value of Z X. This is you have to find out. Solution, जरा सॉल्यूशन देखिए बेटे ध्यान से। अगर A B A B parallel to C D है, if A B parallel to C D and C D parallel to E F and C D parallel to E F, then तो तब क्या होगा, तीनों लाइन आपस में क्या होंगी, पैरेलल होंगी। A B parallel to C D parallel to E F, तीनों आपस में पैरेलल। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं, तो और, और क्या कह सकते हैं बताओ, ए बी पैरेलल किसके होगा, ई एफ के। इसका मतलब हो गया A B parallel to C D, C D parallel to E F, तीनों आपस में पैरेलल, तो we can say A B parallel to E F. Is it clear? तो इसका मतलब हो गया, और sir we can say that, हम क्या कह सकते हैं कि A B parallel to A B parallel to E F B है, ये भी इसके पैरेलल है। अगर A B parallel to E F है तो ये ट्रांसवर्सल है, तो इसका मतलब A B parallel to E F, ये तो हमारा प्रूफ हो गया। एंड हमारे पास ट्रांसवर्सल क्या है, एल इज ट्रांसवर्सल। एक्चुअल में ट्रांसवर्सल होता कौन है, ट्रांसवर्सल वो लाइन होती है जो दो लाइनों को अलग-अलग पॉइंट पर, दो या दो से ज्यादा लाइनों को अलग-अलग पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है। This is the transversal. क्या है ये, ट्रांसवर्सल। तो A B parallel to E F, ये ट्रांसवर्सल, तो एंगल एक्स किसके बराबर है, जेड के बराबर। क्यों? क्योंकि देखो कॉर्नर बन रहा है, देखो जेड बन रहा है, जेड के कॉर्नर, एक एंगल ये बन गया कॉर्नर और फिर एक ये बन गया, देखो यहाँ बन रहा है जेड और यहाँ बन रहा है एक्स, दोनों आपस में इक्वल। एल इज ट्रांसवर्सल, तो क्या हो जाएगा, then X is equal to Z, reason, reason क्या लिखेंगे इसका, alternate interior angle, alternate interior angle. But ध्यान रखिए बेटे, A B but angle X plus angle Y is equal to 180। इसका रीजन, जब कोई भी दो पैरेलल लाइन के, दो भी दो पैरेलल लाइन है उसको कोई इंटर ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इसका मतलब इंटीरियर जो एंगल है उनका सम 180 होगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, को इंटीरियर एंगल। क्या बोलेंगे इसे, sum of co interior angle, sum of co interior angle, co interior angle, ये इसको बोलते हैं जो एक ही साइड में हो। तो इसका मतलब एक्स किसके बराबर है, जेड के, तो Z plus Y is equal to 180, ये हमारे पास आ गया। लेकिन वाई रेशो जेड कितना दे रखा है हमारे को, 3 रेशो सेवन, बट वाई किसके बराबर है, y is equal to three T हो गया। देखो y ratio z three T, x नहीं लेंगे क्योंकि एक्स फाइंड आउट करना है, तो वाई थ्री टी हो गया और जेड कितना हो जाएगा सेवन टी, रेशो है तो इसका मतलब एक कॉमन रेशो साथ में लगा देंगे। तो दैट मीन ये वैल्यू पुट कर दीजिए, y plus z is equal to 180 and this is what is the reason, sum of cointerior। अच्छा लिखा हुआ देखिए ध्यान से, y की वैल्यू थ्री टी, z की value seventy is equal to 180, seventy plus ten t, seventy plus three t ten t, one hundred eighty, तो t is equal to one eighty upon में टेन इज इक्वल टू क्या आएगा, 18 आ जाएगा, 18 डिग्री। इसका मतलब T जो है वो मेरे पास क्या है, 18 डिग्री है। अब निकालनी किसकी वैल्यू है, निकालनी किसकी वैल्यू है मुझे, x की वैल्यू निकालनी है। तो व्हाट इज x, x क्या होगा बेटा, यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे x की। देखो ध्यान से, x किसके बराबर है, z के, तो x is equal to z, x is equal to z, और z किसके बराबर है, z is equal to 70, z is equal to 70, तो इसका मतलब हो जाएगा 70। तो x भी क्या आ जाएगा 70, 70 मीन 7 इंटू 18, कट कर दीजिए, 126 डिग्री। तो what is the value of x is 126। This is your second question. अब हम मूव करेंगे थर्ड क्वेश्चन में, इसमें भी फिगर देखिए, third question, and please be attentive. Third question हमारे पास है, देखिए ध्यान से, in a given figure, figure A B and C D are two line, A B दे रखी है और B C, A B and C D, this is A B और ये C D, this is C and this is D, this is C D, A B and C D are two, देखिए, और उसके बाद ये पॉइंट ले रखा है इसमें बीच में, इसको मिला दिया, और यहाँ है ई और ये एफ और ये जी, यहाँ ले लिया जी, ये हो गया ई, ये हो गया एफ और ये हो गया जी। बाकी क्वेश्चन देखते हैं। This is A, this is B, this is C and this is D. And now A B parallel to C D given, what is given, A B parallel to C D given है, A B parallel to C D है। जब भी कोई लाइन पैरेलल होती है दो आपस में, तो उनके क्या होंगे, ट्रांसवर्सल ओ अल्टरनेट इंटीरियर एंगल सेम होंगे और कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल सेम होंगे, और सम ऑफ को इंटीरियर एंगल क्या होगा 180। क्या होगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल सेम होंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल सेम होंगे और सम ऑफ को इंटीरियर एंगल 180। यहाँ पर ए बी पैरेलल है सी डी के, देखो A B parallel to C D, A B parallel to C D. अब मेरे पास यहाँ पर और दे रखा है E F perpendicular, E F perpendicular to C D, E F perpendicular to C D. जो ई एफ है, ई एफ किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, सी डी के ऊपर। दैट मीन ये एंगल कितने का हो जाएगा 90 डिग्री, ये 90 हो गया, अगर ये 90 है तो ये भी 90 हो जाएगा। तो that mean angle F E D equal to F E C, दोनों एंगल किसके हो जाएंगे 90 डिग्री के हो जाएंगे। और हमें G E D, G E D ये पूरा एंगल, दिस कंप्लीट एंगल, ये पूरा एंगल हमें कितना दे रखा है 126, ये दे रखा है complete angle. Is it clear? और क्या दे रखा है हमारे को, angle G E D is equal to 126। अब निकालना है, क्या निकालना है, to find, what is to find, क्या निकालना हमें, angle A G E comma angle G E F comma angle F G E, ये निकालनी वैल्यू। सॉल्यूशन, देखिए A G E, A G E ये वाला एंगल निकालना है फर्स्ट। सेकंड क्या निकालना है, एफ ई जी, एफ का है, where is F, this is F और दिस इज ई और दिस इज जी, ये एंगल निकालना है second part, this is the first part. और F G E, F it is F, what is G, G ये रहा और ई ये रहा, तो एफ जी ई ये वाला एंगल भी निकालना है, तीन एंगल निकालना है। We have to find out three angle. अब ये थ्री एंगल निकले हैं कैसे, and you know very well कि ए बी किसके पैरेलल है, देखो ध्यान से, A B parallel to C D और ये क्या हो जाएगा ट्रांसवर्सल, तो यहाँ पर एक एंगल जेड हो गया, यहाँ पर जेड, जेड पर देखो जेड के कॉर्नर देखो ये रहा जेड का कॉर्नर, एक कॉर्नर पर ये हो गया, एक कॉर्नर पर ये हो गया, एक कॉर्नर मीन्स ये वाला एंगल ए जी ई और दूसरा एंगल क्या है, दूसरा कॉर्नर देखो ये आ गया जेड, ये यहाँ पर देखिए लाइन बढ़ा दी, इसको बढ़ा दिया, तो ये वाला एंगल क्या है बेटे जेड का, तो कितना हो जाएगा 126 अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो ये वाला angle A G E equal to किसके, जी ई डी के, चेक करिए G E D, A B parallel to C D and G E is transversal, G E is transversal, तो then angle A G E equal to angle किसके, जी ई डी के। देखो ए जी ई ये आ गया angle equal to G E D, G E D, G E D region alternate interior angle हो गया है। तो एंगल ए जी ई कितना हो जाएगा 126 हो जाएगा, क्योंकि जी ई डी कितना है 126, तो angle A G E equal to 126, ये हमें 126 दे रखा है इसलिए 126 लिख दिया। This is the first part. और निकालना इसके बाद है F E G, F what is F, ये रहा एफ ई जी, ये वाला एंगल निकालना है दिस वन। तो क्या करेंगे second part, this is your first part and second part. We know, आपको ये पता है कि एंगल ये वाला प्लस ये वाला एंगल, दोनों एंगल को सम कर दिया जाए तो जी ई डी के बराबर आता है। किसके बराबर, जी ई डी के बराबर। कौन सा एंगल, इस एंगल का नाम क्या है, जी ई एफ, क्या नाम है इसका, angle G E F plus इसका नाम क्या है, जी, जी ई एफ, और इसका नाम क्या है, F E D plus F E D is equal to 180। Linear pair axiom, linear pair L P A. और जी ई एफ हमें देर निकालना है, बट एफ ई डी हमें नहीं पता, एफ ई डी हमें 90 है, एफ ई डी कितना है 90, तो क्या लिखेंगे angle G E F plus 90 is equal to 180। तो यहाँ से किसकी वैल्यू निकल जाएगी, नहीं सॉरी 126, इट इज 126, we have given 126।
ये हमारे पास 126 गिवन है, दिस इज 126। तो G E D, G E F is equal to 126 minus 90, तो angle G E F equal to nine, 126 में से 90 माइनस कर देंगे, द आंसर इज 36। तो मेरे पास ये आंसर आ जाएगा 36, दिस आंसर इज 36। अब यहाँ पर ट्रायंगल बन गया, देखो अब निकालना है ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, और यहाँ बन गया क्या ट्रायंगल, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180। तो हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या बनेगा, देखो ध्यान से, नेक्स्ट पार्ट एक मिनट फिगर देख लो यार, ये फिगर थी, यहाँ पर थे और ये 90 डिग्री था, ये हमारा कितना आ गया था 36, ये हमें निकालना है, ये कितना था 126 और ये कितना है, इसका मतलब ये भी परपेंडिकुलर, तो ये भी कितना हो जाएगा, ये कितना होगा 90 हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये 90, दिस इज 90। निकालना कौन सा एंगल है, now the we have to find out F G E, F this is G, this is F और दिस इज ई, यही था, हमें ये निकालना है, इसकी वजह से हमें जरूरत नहीं है। तो इन दोनों एंगल का सम 180, तो G E solution third part, G E या E G, E G stand on, stand on, ये कौन सा है, ये लाइन सेगमेंट है, ये क्या है line segment, line segment, E G stand on ray, stand on line, ये लाइन है, स्टैंड ऑन किसके ऊपर, लाइन के ऊपर, और लाइन का नाम क्या है ए बी, ए बी के ऊपर स्टैंड करती है। तो अगर स्टैंड करती है तो दोनों एंगल का सम 180, तो किसका दोनों का एंगल 126 प्लस एंगल 126 प्लस ये वाला कि कौन सा E G F, angle E G F, दोनों एंगल का sum is equal to 180, reason L P और ये ए, तो 126 ये B E G C angle आ गया इज इक्वल टू 180 माइनस 126, तो angle E G C is equal to 180 में से 26, 126 माइनस कर देंगे तो क्या आएगा 54। दिस इज योर आंसर। ये हमारा थर्ड पार्ट है। And now check it and do we will do the next question. And the next question is question number 4. Again it is given figure. Here is the figure, this one, ये और ये और ये है PQ और ये क्या देखा है ST. This is P और this is Q and this is S and this is T और ये मेरे पास R है। तो what we do, PQ is given, what is given, हमें दे रखा है कि PQ parallel to PQ parallel to ST, means ये जो लाइन, ये जो रे है ये इसके पैरेलल है, ये दोनों रे क्या है पैरेलल। इसका मतलब अगर इसको प्रोड्यूस करेंगे तो दोनों के बीच का डिस्टेंस हमेशा सेम रहेगा। और angle P Q R, angle P Q R, this angle is, this angle is 110 degree और ये 130 डिग्री, दिस इज 130 डिग्री। अब हमें निकालना है क्या, ये वाला एंगल निकालना है। There are two method we can find out by, Any method we have to find out. And now PQ parallel to ST और क्या देखा है angle PQR is equal to 110 और angle RST is equal to 130, ये हमें गिवन है। तो टू फाइंड क्या है, ये टू गिवन के बाद इस टाइप का निकाल देना। To find what we have to find out, we have to find out क्या, एंगल क्यू आर एस निकालना है। तो सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, देखो क्यू आर एस क्वेश्चन में रखा है। अब क्या करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ से एक लाइन ड्रॉ की हमने पैरेलल, क्या नाम है इसका, एल, और इसका नाम लिख दिया एंगल 1, इसका नाम ले लिया एंगल 2। तो ड्रॉ क्या करा हमने सॉल्यूशन में, ड्रॉ एल पैरेलल टू किसके, पी क्यू के, और तो ऑटोमेटिकली अगर एल पैरेलल पी क्यू के तो पी क्यू किसके पैरेलल है, एस टी के। मीन्स तीनों लाइन, ये लाइन और ये लाइन, ये लाइन, तीनों आपस में क्या है, पैरेलल है। हमने कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट की अपनी तरफ से कि L parallel to P Q, अगर L parallel to P Q है, L parallel to P Q है तो पी क्यू किसके पैरेलल है, एस टी के। तो इसका मतलब तीनों आपस में पैरेलल होंगे, L parallel to P Q parallel to S T. इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि एल जो है पी क्यू के भी पैरेलल है, L is parallel to P Q, P Q जो है एल के भी पैरेलल है, और एस टी भी पी क्यू, पी क्यू के पैरेलल है, मीन्स एल के पैरेलल है। इसका मतलब तीनों साइड, तीनों लेंथ आपस में पैरेलल हैं। अब नाउ ऐसे लेट कर लिया एंगल 1, इसे लेट कर लिया angle 2, and now solution. First P Q parallel to किसके, एल के। ये जो पी क्यू है ये पैरेलल किसके, एल के है। तो इसका मतलब इन दोनों एंगल का sum angle 1 plus angle 110, angle 1 plus 110, दोनों एंगल का सम 180। रीजन, रीजन को इंटीरियर एंगल, रीजन क्या लिखेंगे, co interior angle. What is the reason, co interior angle, co interior angle equation. And now यहां से क्या निकल जाएगी, एंगल 1 निकल जाएगा। एंगल 1 is equal to 180 minus 110, तो एंगल 1 is equal to 70 degree. Angle 1 कितना आ गया, 70। यहाँ पर एंगल 1 की जगह रख देंगे 70, 1 आ गया। सिमिलरली कौन सा आ जाएगा एंगल 2। सिमिलरली बोलिए, सिमिलरली क्या होगा, सिमिलरली ना इसे थोड़ा सा हटा देते हैं। सिमिलरली बोलिए, सिमिलरली क्या होगा बेटे, S T parallel to S T parallel किसके, एस टी पैरेलल टू किसके, एल के। और एस आर क्या है, ट्रांसवर्सल। एस आर क्या है, इज ट्रांसवर्सल। ट्रांसवर्सल मीन वो लाइन जो क्या कहते हैं दो पैरेलल लाइन को या नॉन पैरेलल को किस इंटरसेक्ट करती है। P Q parallel to L और क्यू आर इज, यहाँ भी लिख लो बेटे, Q R is transversal, Q R is transversal. Transversal बेटे कोई भी लाइन जब दो लाइन को इंटरसेक्ट करती है। And now similar at here, angle 2 plus में एंगल कौन सा, 130 is equal to 180। Reason co interior angle, sum of co interior angle, sum of co interior angle.
तो एंगल टू की वैल्यू निकल जाएगी। Angle two is equal to one eighty minus one twenty is equal to क्या आएगा? फिफ्टी। तो angle one, angle two is equal to fifty degree. This is your answer. And question number this is four. ये मेरे पास टू आ गया, ये मेरे पास वन आ गया, लेकिन मुझे क्या चाहिए? आर एस चाहिए, क्यू आर एस चाहिए। क्या चाहिए? क्यू आर एस। तो क्या करेंगे, ये वाला एंगल आ गया, ये मेरे पास फिफ्टी आ गया, तो हमें पता है ये सीधी लाइन है, सीधी लाइन के ऊपर जितने भी एंगल बनेंगे सबका एंगल का सम क्या होगा? वन हंड्रेड एटी। तो तीनों एंगल का सम वन एटी, तो क्या होंगे देन बट बोलो seventy plus Q R S plus thirty is equal to one hundred eighty. Seventy plus thirty कितना हो जाएगा? हंड्रेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Hundred plus angle Q is equal to one hundred eighty, तो एंगल क्यू कितना हो जाएगा? एंगल क्यू आर एस है, angle Q R S, angle Q R S is equal to, this is equal to, this is one eighty, this is, this is fifty, here is fifty, fifty और सेवेंटी वन ट्वेंटी, और ये क्या आ जाएगा? सिक्सटी आ जाएगा। दिस इज सिक्सटी। तो Q R S is equal to sixty, here is sixty, and this is question number four. And now move to question number five. Question number five, solution. And in a given figure, यहाँ पर हमें फिगर दे रखी है A B, here is figure one, A B, A B एक लाइन है, ए और ये बी एक लाइन, और ये मेरे पास क्या है पॉइंट, और इसका नाम है पी, और दूसरी लाइन है मेरे पास सी डी, ये सी और ये डी, और यहाँ पर एक ट्रायंगल बन गया P Q R, P Q और ये आर, हेयर इज क्यू और हेयर इज आर, और हमें ये दे रखा है वाई और ये दे रखा है X, this is X and this is Y, और ये मेरे पास क्या है फिफ्टी और one twenty seven, this is fifty और दिस इज वन ट्वेंटी सेवन। अब क्या करें, मुझे निकालना है किसकी वैल्यू है, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। What is given, solution. Given क्या है मेरे पास, given is A B parallel to C D, A B parallel to C D, angle A P Q is equal to fifty. A B किसके पैरेलल है, ये ए बी पैरेलल किसके है, सी डी के, A B parallel to C D, A B parallel to C D है, और ये कितना एंगल है, फिफ्टी दे रखा है, क्या दे रखा है, फिफ्टी, और एंगल क्या दे रखा है, फिफ्टी डिग्री, और angle P R D, P R D is one twenty seven, P R, P R D ये वाला एंगल ये कितना है, वन ट्वेंटी सेवन दे रखा है डिग्री, और टू ये गिवन है, to proof, to proof, what is to proof या to find, to find, to find क्या है, एक्स एंड वाई, एक्स और वाई निकालना है। फिर क्या लिखेंगे, सॉल्यूशन, क्या लिखेंगे, solution. Now what is solution, check it.
अगर हमारे पास A B parallel to C D है तो और ये क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो इसका मतलब जेड बन रहा है। देखो ए पी क्यू और इसको आगे बढ़ा देंगे तो जेड बन रहा है, देखो जेड बन रहा है, दिस फॉर्म द जेड, और कॉर्नर जेड के कॉर्नर आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो क्या लिखेंगे, A B parallel to C D and P Q is transversal, P Q is transversal, transversal. जब पी क्यू ट्रांसवर्सल है तो इसका मतलब एंगल कौन सा, A P Q, angle A P Q, देखिए ध्यान से, angle A P Q, angle A P Q किसके बराबर, पी क्यू आर के, angle P Q R, reason alternate interior angle. मैंने कहा था आप डायरेक्ट लिख सकते हैं A I R. A P Q मेरे पास कितना है, 50, ये 50 आ गया, तो पी क्यू आर कितना आ जाएगा, पी क्यू आर, और जो मेरे पास क्या है, एक्स के बराबर है, तो पी क्यू आर कितना है, एक्स, तो इसका मतलब 50 इज इक्वल टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, 50 आ गई। This is our first part, ये हमारा क्या है, फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद हम करेंगे क्या, कौन सा, वाई निकालना है, क्या निकालना है, वाई। वाई कैसे निकलेगा, यहाँ पर देखिए ये हमारे पास इन ट्रायंगल, ये ट्रायंगल है और ट्रायंगल के, ये ट्रायंगल है मेरे पास, ट्रायंगल के एक साइड को क्या कर दिया, प्रोड्यूस कर दिया। जब किसी साइड को प्रोड्यूस करते हैं तो जो एक्सटीरियर एंगल है ये वाला, ये एक्सटीरियर एंगल किसके बराबर, sum of interior opposite angle, ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, दोनों के सम के इक्वल होगा। एक्सटीरियर एंगल हमेशा इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के बराबर होगा। ये मेरा कौन सा है, एडजेसेंट एंगल, ये क्या है, एडजेसेंट एंगल है। सेम इसी ट्रायंगल में, किसमें, पी क्यू आर में, ये मेरा एक्सटीरियर एंगल है, ये एंगल किसके बराबर होगा, इन दोनों एंगल के सम के बराबर, reason exterior angle. Again but बोलो, बट क्या लिखें, angle x plus angle y is equal to angle P R D which is equal to 127। तो x की जगह क्या रखेंगे, 50 प्लस y की जगह y, और ये कितना आएगा, 127। तो what is y, 127 minus 50, तो angle y is equal to 120, 120 नहीं आएगा, 70, 72, answer is 72, y is equal to 72, 127, 72, 127, 50, this is 7, 77, here is 77, मेरा नींद, ये 77, तो y is equal to 77, this is the angle y and this is the angle x जो हमें निकालना था। And now move to question number 6, solution. Here is the diagram again given, this is a mirror, एक मिरर है, ये मेरे पास क्या है, PQ, ये मिरर मेरे पास क्या है, PQ।
ये मिरर पी क्यू है और ये मिरर क्या है, आर एस, आर और ये एस, और एक रे ये है ए बी, ए और ये बी, ए बी रे स्ट्राइक हो रही है और क्या होगा इसके बाद रिफ्लेक्ट होगा, ये स्ट्राइक करी तो रिफ्लेक्ट हो गया, रिफ्लेक्ट होने के बाद फिर अगेन बाउंस हो गया, ये हो गया मेरे पास सी और ये हो गया D. It is given. And now what is given, question देखेंगे गिवन, गिवन थोड़ा बड़ा है, need not to write. P Q and R S are the two mirror parallel to each other. दो मिरर हैं जो आपस में क्या है, पैरेलल है। इसका मतलब P Q parallel to P Q parallel किसके, आर एस के, और दोनों क्या है, मिरर है। Mirror means having the reflecting surface. Each other. The incident ray AB is the incident ray which strike AB incident ray है, किसको स्ट्राइक कर रही है, PQ को स्ट्राइक कर रही है। और BC क्या है, रिफ्लेक्टेड रे, और उसने किसको स्ट्राइक किया, RS को, किस पॉइंट पर, C पर। इसका मतलब ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, तो क्या ड्रॉ करते हैं, एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। क्या ड्रॉ करते हैं, नॉर्मल। ये हो जाएगा लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। तो ये दोनों एंगल आपस में equal, angle 1 equal to angle 2 according to laws of reflection. और ये क्या मेरे पास, नॉर्मल बी एम। और इसके बाद जब सी से टकराई, सी पर टकराने के बाद वो दोबारा रिफ्लेक्ट हुई, मीन अब ये सी पॉइंट के लिए जो रे, इस रे मिरर के लिए, इस मिरर के लिए जो बी सी है वो क्या हो जाएगी, इंसिडेंट रे, ये क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्टेड रे। तो इस पर क्या ड्रॉ करेंगे, अगेन नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। क्या ड्रॉ करेंगे, नॉर्मल सी एन। तो ये वाला एंगल इसके बराबर, angle 3 equal to angle 4 हो जाएगा, angle 3 is equal to angle 4। Is it clear? And now अब देखते हैं P Q parallel to C D, ये हमें दे रखा है, ठीक है। और गिवन आर टू मिरर, दोनों मिरर में टू प्रूफ, टू प्रूफ क्या है, A B parallel to C D proof करना है। अब करेंगे कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन हमने कर दिया क्या, draw B M perpendicular to P Q और C N perpendicular to R S. ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर और ये इसके ऊपर perpendicular, C N perpendicular to R S and B M perpendicular to P Q. जब परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो दोनों लाइन आपस में क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। तो क्या होगा बेटे, देन, देन क्या होगा, B M parallel to B M parallel to C N. दो पैरेलल लाइन के बीच में अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो वो परपेंडिकुलर भी आपस में पैरेलल होंगे। क्या होंगे, पैरेलल। तो सॉल्यूशन तो क्या लिखेंगे, B M parallel to C N, C N. तो इसका मतलब ये बी सी क्या हो गया, ट्रांसफर। देखो B M, B M parallel to C N, B M parallel to, देखो ये दोनों पैरेलल हैं और सी एन क्या है, बी सी क्या है, ट्रांसवर्सल, बी सी क्या है, transversal, B C is transversal, B C is transversal.
BC transverse है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या होंगे? सेम, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। क्या लिखेंगे? Angle 2 equal to angle 3, alternate interior angle. लेकिन एंगल 2 किसके बराबर है? 1 के, but angle 1 equal to angle 2, angle 1 equal to angle 2 और एंगल 3 किसके बराबर है? 4 के। Angle 3 is equal to angle 4, angle 3 is equal to angle 4, 1 2 के इक्वल, 3 4 के इक्वल। क्यों? According to laws of reflection, laws of reflection, laws of reflection. ये जाएगा हमारा लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, ये हमारा हो जाएगा laws of reflection. Angle 1 equal to angle 2, angle 3 is equal to angle 4, laws of reflection. और 2 किसके इक्वल? 3 के, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। लेकिन हमें क्या करना है? A B parallel to C D, ध्यान से सुनिए, A B parallel to C D करनी है। A B parallel C D के बराबर तभी होगा जब ये एंगल, ये पूरा एंगल किसके बराबर होगा? इस पूरे एंगल के बराबर, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की कंडीशन। तो क्या करें? 2 किसके बराबर है? 3 के बराबर है, हमने बताया, आपने बताया लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। 1 किसके बराबर है? 2 के, और 3 किसके बराबर है? 3 किसके बराबर? 3 4 के इक्वल है। 3 किसके इक्वल है? 4 के। तो अब क्या करेंगे? अब जरा ध्यान रखिए, अगर 1 2 के इक्वल है और 3 4 के इक्वल है, 3 किसके इक्वल है? 4 के। It mean angle 2 equal to angle 1, angle 3 equal to angle 4। ये देखो, ये दोनों आपस में बराबर हैं, ये दोनों आपस में क्या है? बराबर हैं। 3 किसके इक्वल है? 4 के, 2 के। Angle 2 is equal to angle 3 given है। देखो इक्वेशन नंबर 1, इसका मतलब 2 किसके बराबर है? 3 के, तो 1 किसके बराबर होगा? 4 के। 1 किसके बराबर होगा? 4 के। तो क्या होगा? Angle 2 is equal to angle 3, तो एंगल 1 इक्वल, ओ, एंगल क्या होगा बेटे? Angle 1 equal to angle 4 के बराबर होगा। देखो ना, 1 2 के इक्वल, 3 4 के इक्वल, तो इसका मतलब देखो angle 1 equal to angle 2, laws of reflection, angle 3 is equal to angle 4। मैंने क्या लिख दिया? आगे पीछे लिख दिया, angle 2 is equal to angle 1, 3 is equal to 4। जब ये दोनों एंगल सेम है, 3 इज इक्वल टू 2 है, तो angle 1 is equal to angle 4 हो गया। तो दोनों को ऐड कर दो। ये मेरी इक्वेशन थी फर्स्ट, ये इक्वेशन थी सेकंड, दोनों को ऐड कर दीजिए। Add first and second, add first and second. तो राइट को राइट में ऐड कर देंगे, लेफ्ट को लेफ्ट में ऐड कर देंगे। राइट में ऐड करेंगे तो क्या आएगा? Angle 1 plus angle 2, देखिए ध्यान से, angle 1 plus angle 2 is equal to angle 3 plus angle 4, angle 3 plus angle 4।
Angle one plus angle two, one और टू को ऐड करेंगे, एंगल वन प्लस एंगल टू दोनों को ऐड करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा एंगल ए बी सी, क्या बन जाएगा एंगल ए बी सी बन जाएगा। और एंगल थ्री और फोर को ऐड कर दिया, इन दोनों को ऐड कर दिया, देखो इन दोनों को, तो क्या बन जाएगा B C D, angle B C D बन जाएगा। इसका मतलब A B C equal to B C D. देखिए ध्यान से, ये एंगल ये मेरा ये है, ऐसे इस टाइप का एंगल है, तो ये मेरा ए बी सी और ये डी, अगर ये एंगल इसके बराबर है तो ये क्या हो जाएगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, क्या हो जाएगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं तो क्या हो जाएगा A B parallel to C D, A B parallel to C D, hence verify, A B parallel to C D, hence verify. In this way the exercise is over. And बच्चे इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, हम क्या करेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में हम एक्सरसाइज 6.3 करेंगे। And thanks for today and, and thanks also watching the video.